नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन tgt परीक्षा 2021 भूगोल जल मंडल सेकेंड प्रैक्टिस सेट 29 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इसे पिछला प्रैक्टिस सेट 28 तक वीडियो देखना है तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ हमारे चैनल पर, जिसका नाम है UP TGT भूगोल, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो लिंक के माध्यम से देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, समुद्र में खारेपन का मुख्य कारण है। तो समुद्र में खारेपन का मुख्य कारण क्या है? भूमि है या समुद्री जीवन है या उल्कापिंड है या ज्वालामुखी है? तो समुद्र में खारापन का मुख्य कारण है भूमि। इसका आंसर हो जाएगा ए, भूमि। सागरीय लवणता का मुख्य कारण होता है भूमि ही होता है। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित सागरीय जीव कटिबंधों में से किसे प्रकाशित मंडल भी कहा जाता है? किसे प्रकाशित मंडल भी कहा जाता है? देखिए ऑप्शन दिया है इसमें हेडल पैलेजिक जीव कटिबंध या ईपी पैलेजिक जीव कटिबंध या मेसो पैलेजिक जीव कटिबंध या बैथो पैलेजिक जीव कटिबंध। तो इसमें आंसर हो जाएगा ईपी पैलेजिक जीव कटिबंध को। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न में से किसका सामुद्रिक जल में लवणता का मात्रा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है? तो कोई प्रभाव नहीं पड़ता है दिया है वृष्टि या सामुद्रिक जलधाराएं या बड़ी नदियों के मुहाने या समुद्र तलीय वनस्पति। इसमें आंसर हो जाएगा डी, समुद्र तलीय वनस्पति का। क्वेश्चन नंबर चार है, समुद्री जल में प्रचुर मात्रा में मिलने वाला तत्व है। तो समुद्री जल में प्रचुर मात्रा में मिलने वाला तत्व क्या है? सोडियम सल्फेट, सोडियम क्लोराइड या कैल्शियम क्लोराइड या पोटेशियम क्लोराइड। तो इसका आंसर हो जाएगा B, sodium chloride. Question number पांच है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें सत्य नहीं है ढूंढना है। तो इसमें आंसर हो जाएगा सी, यानी भूमध्य रेखा के आसपास उच्चतम लवणता पाई जाती है, ये सही नहीं है। इसके अलावा ये सब सही है। महासागरों में घुले हुए नमक को लवणता कहा जाता है। महासागरों की औसत लवणता 35 प्रति हजार होती है, या आर्कटिक महासागर में सबसे कम लवणता पाई जाती है, लेकिन भूमध्य सागर के आसपास उच्चतम लवणता पाई जाती है, ये सही नहीं है। तो सी इसका आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर छः है, सागरीय जल में लवणों की मात्रा का सही घटता क्रम है। सही घटता क्रम पूछा है तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, सबसे ज़्यादा सोडियम क्लोराइड का, उसके बाद मैग्नीशियम क्लोराइड, फिर मैग्नीशियम सल्फेट, इसके बाद कैल्शियम सल्फेट का। क्वेश्चन नंबर सात है, समुद्री जल में पाए जाने वाले लवणों में सर्वाधिक मात्रा किसकी होती है? मैग्नीशियम क्लोराइड की या मैग्नीशियम सल्फेट की या कैल्शियम सल्फेट की या सोडियम क्लोराइड की? इसमें आंसर हो जाएगा डी, सोडियम क्लोराइड की। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से किस जल राशि की लवणता सबसे कम है? ब्लास्ट, बाल्टिक सागर, कैस्पियन सागर, काला सागर या लाल सागर की? इसमें आंसर हो जाएगा ए, बाल्टिक सागर की। तो बाल्टिक सागर में जो है जल की राशि की जो लवणता है सबसे कम होती है। क्वेश्चन नंबर नौ है, प्रकाशीय क्षेत्र की गहराई के बीच है। प्रकाशीय क्षेत्र के गहराई के बीच है, कितने गहराई के बीच है? 800 से 1000 मीटर या 200 मीटर या 500 से 1000 मीटर या 1.5 किलोमीटर तक। इसमें आंसर हो जाएगा 200 मीटर तक। क्वेश्चन नंबर 10 है, महासागरों और सागरों में पाई जाने वाली औसत लवणता है तैंतीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत, सैंतीस प्रतिशत या चालीस प्रतिशत। इसमें आंसर हो जाएगा बी, पैंतीस प्रतिशत। यानी महासागरों और सागरों में पाए जाने वाली औसत लवणता कितनी प्रतिशत होती है? पैंतीस प्रतिशत होती है, पैंतीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, महासागरों में ताप प्रवणता परत का मुख्य अभिलक्षण क्या है? तो इसका मुख्य अभिलक्षण क्या है? तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, यानी इस परत में तापमान गहराई बढ़ने के साथ तेजी से गिरता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, सर्वाधिक लवणता पाई जाती है लाल सागर में, मृत सागर में, अरब सागर में या काला सागर में? तो सर्वाधिक लवणता पाई जाती है किसमें? मृत सागर में। इसका आंसर हो जाएगा बी, मृत सागर में। तो लवणता सर्वाधिक जो है जॉर्डन है, जॉर्डन के मृत सागर में जो है सबसे ज़्यादा पाई जाती है, 238 प्रति हजार लवणता पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से महासागरीय जल में लवणता का दूसरा सबसे बड़ा घटक कौन सा है? दिया है क्लोराइड, सल्फेट, कैल्शियम, मैग्नीशियम। तो दूसरा इसमें पूछा है, दूसरा सबसे बड़ा घटक यानी सोडियम क्लोराइड के बाद दूसरा कौन सा सबसे बड़ा घटक है? तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, मैग्नीशियम है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, उत्तरी गोलार्ध में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है। तो उत्तरी गोलार्ध में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है, तो ये पाई जाती है बीस अंश उत्तरी से चालीस अंश उत्तरी अक्षांश के मध्य। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, महासागरीय जल में लवणता घटती है जब, महासागरीय जल में लवणता घटती है जब, इसमें आंसर क्या होगा? वाष्पीकरण अधिक होता है, हवा का वेग अधिक होता है, या भारी वर्षा होता है, या आर्द्रता अधिक होती है। तो लवणता कब घटती है? जब भारी वर्षा होती है। इसमें आंसर हो जाएगा सी, जब भारी वर्षा होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महासागर जल में लवणता अधिक होगी जहां वर्षा वाष्पीकरण से अधिक होगा, वाष्पीकरण वर्षा से अधिक होगा, वर्षा वाष्पीकरण के बराबर हो गया, समुद्र में सतही प्रवाह अधिक आता है। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, वाष्पीकरण वर्षा से अधिक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से किस सागर की लवणता सर्वाधिक है? किस सागर की लवणता जो है सर्वाधिक है? लाल सागर, पीला सागर, सफेद सागर या मृत सागर? इसमें आंसर हो जाएगा डी, मृत सागर में। क्वेश्चन नंबर अठारह है, समुद्र का खारापन सर्वाधिक है। समुद्र का खारापन सर्वाधिक है भूमध्य रेखीय प्रदेश में या उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में या उपध्रुवीय क्षेत्रों में या उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित सागरों में से किसमें लवणता सबसे कम है? काला सागर, भूमध्य सागर, अरब सागर, लाल सागर। तो इसमें पूछा है सागरों में किसमें लवणता सबसे कम है, तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, काला सागर में। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित झीलों में से किसमें लवणता सबसे अधिक है? वान झील, विक्टोरिया झील या बालकस झील या टीटी काका झील? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, वान झील में। यानी झीलों में किसमें लवणता सबसे अधिक है? वान झील में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, तुर्की की प्रसिद्ध वान झील में कितने प्रतिशत लवणता पाई जाती है प्रति एक हजार पर? दिया है दो सौ अड़तीस प्रतिशत, तीन सौ तीस प्रतिशत, तीन सौ सत्तर प्रतिशत या चार सौ बीस प्रतिशत। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, तीन सौ तीस प्रतिशत। यानी वान झील में कितने प्रतिशत लवणता पाई जाती है प्रति एक हजार पर? तो तीन सौ तीस प्रतिशत प्रति एक हजार पर।
क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से किस झील की लवणता सर्वाधिक है? टीटीकाका, वान, विक्टोरिया, बाल्कस। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा वान झील का। तो वान झील का लवणता सर्वाधिक है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निश्चित सीमा और निश्चित दिशा में तीव्र गति से बहने वाली जलराशि को कहते हैं। तो तीव्र गति से बहने वाली जलराशि को क्या कहा जाता है? अफवाह या करंट, यहाँ पर धारा होना चाहिए हिंदी में, धारा या करंट, या विशाल धारा या प्रवाह स्ट्रीम या जेट स्ट्रीम। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, धारा या करंट। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित में से किसमें उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा ऋतु के अनुसार अपनी दिशा बदलती है? उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा ऋतु के अनुसार अपनी दिशा बदलती है। उत्तरी प्रशांत महासागर, हिंद महासागर या अटलांटिक महासागर या दक्षिणी प्रशांत महासागर में। तो ये जो है चेंज करती है किसमें? हिंद महासागर में। बी आंसर हो जाएगा हिंद महासागर में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में कौन गर्म धारा है? कौन इसमें जो है गर्म धारा है? पेरू धारा, कैलिफोर्निया धारा, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा या क्यूराल धारा। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा। ये धारा जो है गर्म धारा। इसके अलावा पेरू, कैलिफोर्निया, क्यूराल ये सब ठंडी जल धाराएं हैं। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।